सब की बात है देखें हमें इंडिया के साथ अलको ठीक करने चाहिए दुश्मन जूहर है लेकिन अब दुनिया चेंज होगी है ये ग्लोबे विलिज बन गया अब जंग को दोर नहीं है अब बटो को जाना चाहिए था क्योंकि हर कोई इस circumstant में गया तो बहुत सी वीडियोज निक रही थी जिसमें उन्हें शो हुआ कि S.J. शंकर ने उनका इस्तक्बाल अच्छे से नहीं किया और पाकिसान में ओफिशल्स भी यह कहने लगे कि बिलावल बुटो को नहीं जाना चाहिए था अपनी इंसल्ट पाकिसान की बेज़ती करवाने चले गए सर इम्रान हाने एक स्टेटमेंट दी है कल और यह कहा है कि बिलावल बुटो को नहीं जाना चाहिए था बिलावल बुटो बेज़ती होने किया था पाकिसान की बेज़ती करवाने किया था और यह कहा है कि इसी वज़ा से मैं चाहता हूं कि इलेक्शन करवाए जाए सर आपको वो खतम हो गया पीएम नहीं रहा ही शुष सिट इस एसम्बली उसे एसम्बली चोड़ी और एक साल हो गया देखें आपको सामने इस मुल्क को उसने खाना खराब कर दिया है देखें मुल्क में इस्तिकाम नहीं आएगा तो कैसे मुल्क आके चलेगा जादे ब्रावल साब की बाद ने बनेगी इस किदाम को हम सराते हैं वहां गए ब्लावल साब अच्छी बात है दोस्तियों चाहिए हला ठीक होए चाहिए ब्लावल बुटो से बीबीजी हिंदी ने एक इंटर्व्यू लिया जेनलिस्ट ने उन्होंने कहा कई स्वाल किये पहला स्वाल जो उन्हों रहा है और हम इस चीज़ को खतम करना चाहिए सरा आपको लगता है कि ऐसी स्ट्रेट्मेंट ब्लावल बुटो को वहां बैड के देनी चाहिए थी क्या पाकिस्तान के ओपर औरेडी टैग लगावे टैर्रिस्म का क्या उनको अपने मूं से कंडप्ट करना चाहिए था कि य यहां आया था वो कौन था यह भी कहा लेकिन यह बाद जो आप कह रही है यह बात नहीं यह बात नहीं किया और यह बहुकर के पाकिस्तान माजी में तेर्र में इन्वाल रहा है और यह बात हम लोग टैरर को खतम करना चाहते हैं अब यह मान रहे यह नहीं मान रहे लेकिन में पास सिस्टम प्रूफ भी है कि यूनोंने लाइन बोली है अच्छा, उन्हें कहा होगा लैकि वैसे ब्यांदेना यह नहीं चाहिए था कई बात नहीं करने चाहिए है मुलक के आपको लेकिन ये तो बात दूस्त है कि इस मुलक के अंदर जब से तालबान पैदा की है जब से यहाँ पर टिक्रिशिप आई थी उसके बाद एक मुलक कापूरी आया है हम आए सामने हैं हम देख रहे हैं लेकिन जादे माँखन की बात है उसके बाद ही कोई वैलियो नहीं है अगर सुनी है तो आपको सारा कुछ पता होगा कि उन्होंने ये बात कही कि पाकिस्तान और इंडिया के यहां से लोग कह रहे हैं कि इंडिया को पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए और पाकिस्तान और इंडिया के तालुकात क्या आपको लगता है फ्यूचर में अच्छे होंगे बेहतर होंगे क्या आपकी इस पेड़ाया तो बिलावल बुटो ने कहा कि मैं इस पर बात नहीं करूंगा और दूसरी बात ये कही कि एक और लाइन बोली थी में भी आपको आइडिया हो क्या बोला था आप मुझे बताएं क्या बिलावल बुटो को हाथ बढ़ाना चाहिए था दोस्ती का प्रेड का अमन का पेगाम दे के आना चाहिए था देखे जी बरावल साब जो वहां गए हैं हमारे वजिरेखार जाएं हम किसी पार्टी की बात नहीं करते हमारे फॉर्म मिनिस्टर रहें को वहां गए हैं और मैंने आप से पहले ही कहा है कि अब ये जंगों को दोर नहीं है हम आज से गए हैं कि हला ठीक हों चाहिए वहां क जो बात किया वो गए हैं हम को सरातें एक आखरी सवाल एक एक नौटिफिकेशन आया है ये पास हुआ है इस पर जर्दारी ने काफी लाइन जो के बोली है इमरान हान के बारे में में भी आपने ये पढ़ा है कि नहीं एक एक ऐसे बाप के घर से पैदा हुआ है जो सर्टिफाइड क्रप्ट है और कुछ लाइन ऐसी बोली है जो नाजब है वो मैं बोलूंगी नहीं कादियानी और गोहर शाही क्यों एक्टिफ से इसकी हकुमत आने के लिए और हकुमत आने पर क्यों हुशते आखरी लाइन सुना देती हूँ हकीम से यह दो डॉक्टर असरार ने तब ही पेशगोया कर दी थी कि यह खुदी लॉंच किया कर रहे हैं अब तब से जब से यह क्रिक्ट खेलता था इस पर आप की कराई मैं समझता हूँ कि जिन्हों के वो बात कर रहे हैं और आप देख लें आपके सामें सारी सुन तेहार है चार साथ पतेने को जा रहे हैं इस मुलकर क्या हाल कर दी है आपके सामने अब यह एक यूथ है जिसको कोई होश नहीं है वो पागलों कोई तरह आपना माबाब से बढ़ कर रहे है वो एक सोशलाइज है इस टाइम सोशलाइज इसली हो गए ना कि हमारे जो यूथ है कोई ट्रेक्शी नहीं है जॉबलर्स लोग है और हम जो कौब हैं ना हम मिला मांगते है मिला होँ चाहिए खाने चल रहे हो वेले बैठे हो वो काम चल रहे है पाकिस्तान का फ्यूचर का देख रहे है अगर यही सुर्तिहार रही और यही सिच्वेशन है हमारे आपस की पार्टीज की देखे जी बी पॉजिटिफ हम में आगस होना चाहिए और अच्छा सोचना चाहिए हमारा मुलक है हम यहारा थे मुल क्या तो हम है हम अन्यक्टिब आपस होची भी इन चाहिए और हमें उमीद है इंशालला अच्छा वक्त आएगा असल में हर मुलक का अपना मौकफ होता है अपनी स्टेट्मेंट होती है असल में काम अगर साही करेंगे मुलक की बेतरी के लिए सारे काम करेंगे तो रिजल्ट भी ठीक आएंगे यह खूद आपस में लड़ेंगे तो फिर दूसरे मुलक इसी तरह करेंगे अगर बैट के इंटर्विवी दिया बीबीसी हिंदी को और यह कहा के टेर में पाकिस्तान माजी में इन्वाल्व था और हम चाहते हैं के टेररीजम को खतम करें लेकिन हो नहीं पारा सर ऐसी स्टेटमेंट अगर हमारे ओफिशल्स देंगे किसी और मुलक में बैट के वो भी इंडिया में बैट के तो सर आपको लगता है कि पाकिस्तान के कोई इमिज रह जाएगी स्टेटमेंट तो जो भी देनी चाहिए वो मुलक को मुफाद को समय राक्यों देने चाहिए अगर को इस तरह बैगार सोचे बयान देगा तो मुलक की फिर वैसे ही है अब को क्या लगता है कि एक आखी सवाल वहां पर एक ज़नरलिस्ट ने बावल बुटों से सवाल किya कि इंडिया और पाकिस्तान के क्या तालुगात बहतर होंगे और क्या इंडिया को पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए तो बलावल बुटों तो हर वकिती हासथ बढ़ाना चाहिए था या नहीं उसमें अंदर से बंदे की विल हो तो स्था सब्सक्राइब को जाना नेरी चाहिए था अगर वहां ये स्टेटमेंट हमारे मुलक के खलाब देनी नहीं चाहिए थे, अकर उसे इसंट इसक्बाल नहीं चाहिए थे, मिटिंग इट्र ना करते, उटके आजए थे चेयर पे से, अगर पाकिसान के बारे में यही जो भी था, वो हिंदू था, गैर मुस्लिम था, वो हम इतने उनके टेर्रिस्ट पकड़े हैं वो तो कभी माने नहीं है तो आपने तो कुछ भी नहीं कि और आम माने ठीक है ना तो बहुत मुस्लिक और इसे पहले यूएन के अंदर जब एक यूएन के अंदर जब हमारे शेहबाश श्रीफ गये थे लास्ट टू मांस पहले तो सिर शेहबाश श्रीफ ने भी यूएन के अंदर बैट के एक स्टेटमेंट दी थी कि माजी में टेरर पाकिसान से जाता रहा है हम टेररिजम को खतम करना चाहते हैं दुनिया हमारी मदद करें सर इस तरह के जब मैं आँको बताता हूँ उसकी रिजन यह को इमरान खान की बात को एफिशिट कर रहे है इसमें मुलक का आमिज गरता है अगर हमारे मुलक विज़िर खारचा ये बात करेंगे तो फिर इसका मतलब है वह मुलक के सजजन तो नहीं है उनको तो वह बात करनी चाहिए जो खार पॉलिशी के अंदर आती है स्टेडमेंट आगर वो इंडिया दो उनका दो चैनल इतनी बात को उठाता इतनी उठाता कि पाकिसान में को कबूतर भी वहां पे चला जाए न तो कहते हैं वह बंचलाने आ गया तो वह तो विजीरियाजम मुलक का विजीरिय खारजा तो उसकी सब्सक्राइब को क्योंनी अपिशिट किया है कबूतर में और विजीरिय खारजा में देफिर फरकता होना चाहिए ना जर्दारी ने भी एकल इम्रान हान के खिलाफ स्टेटमेंट दिया है वह एक मैं आपको चंद लाइन ने पढ़के सुना देती हूं उन्होंने कहा है कि एक ऐसे बाप के घर पैदा हुए जो सेटिफाइट क्रप्ट था उसके इलावा अगली लाइन थोड़ी सी नाजेबा है वो नहीं मैं पढ़ना चाहूंगी तीसरी उन्होंने लाइन बोली है काद्यानी और गोहर शाही क्यों एक्टिव थे इसके हकूमत आने के लिए हकू यहूदी लॉंच कर रहे थे जब यह क्रिक्ट खेलता था सर मतलब शेबाश रीफ जरदारी ने यह बात कही है कि इम्रान आन जो मुसल्मान नहीं है वो यहूदी तालुक रखता है सर ऐसी स्टेटमेंट्स आपको लगते हैं जेबा है मेरा है तो साब से यह किसी की माज़ है तो एक चाई पीने वाला बनाने वाला विजरियाजम बन सकता तो कि करकट खेने विजरियाजम नहीं बन सकता और लंबर दो बाद ही है कि अगर अबने मुसलमान भाई को उसका जो भी है सोवन सो मैंनी है जरदारी साथ पूछा अब जात wrapping दो सकता खूजरियाजम बना है छर दो साथ है